बजट 2023 आ गया है, EV इंडस्ट्री जो है वो इसको लेकर बहुत सीरियस थी, उनको पूरी उमीद थी कि जिस तरह देश्ट में इलेक्ट्रिक विकल को प्रमोट किया चारा है, उस हिसाब से बजट में जरूर EV के लिए बड़े ऐलान होंगे, तो आज हमारी इस रिपोर्ट मे हम आपको बताएंगे, EV इंडस्ट्री के लिए क्या बिग अनाउंस्मेंट हुई है, डिरेक्ट्ली और इंडिरेक्ली लेकिन उसे पहले बेल आगें दबागर पावर टॉक्स को सब्स्क्राइब जरूर कर लीजिए, मोबिलिटी के रिगार्डिंग बचट में में फोकस थ जरूरत है, फाइनन्स मिनिस्टर निर्मला सीता रहन ने ग्रीन मोबिलिटी एडॉप्शन पर ज्यादा जोर दिया, अब गवर्मेंट ने डिसाइड किया है कि EV में जिन लीथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल होता है, उनमें लगने वाला कैपिटल गुड या फिर बैटरी को मैनुफेक्चर करने के लिए मशीनरी को इंपोर्ट करने पर टेक्स में रिबेट दिया जाएगा, इसके अलावा लीथियम आयन बैटरी पर कस्टम ड्यूटी को कम कर दिया गया है, पहले 21% अब 13% इसे कर दिया गया है, EV बैटरी पर मिलने वाली सबसीडी को भी एक और साल के लिए एक्स्टेंट कर दिया गया है, अभी तक होता ये था कि एक इलेक्ट्रिक विगल की कॉस जादा होती थी लीथियम आयन बैटरी की वज़ा से, क्योंकि इनके सिल्स बाहर से ही इंपोर्ट होते थे, तो अब गवर्मेंट ने इसको समझा है और कस्टम ड्यूट इंडिया में ही की जाए, ये अचानक तो नहीं हो सकता लेकिन अब गवर्मेंट के इस डिसीजन के बाद इंडिया की बाकी कंपनीज भी इनिशेटिव लेती नजर आ सकती है, और इन डारेक्ली इन सब से आपको इलेक्ट्रिक विगल की कॉस्ट में कमी जरूर देखने को म आमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और ऐसे ही देखते रहें ये पावर टॉक्स